नमस्कार, मैं हूं आपके साथ जयंती मिश्रा और आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश हैवानियत की इंतहा। जी हां, हैवानियत की इंतहा इसलिए क्योंकि दिल्ली एक बार फिर से शर्मसार हुई है। साल बदल गया लेकिन दिल्ली के हाल नहीं बदले। दिल्ली में बेटियां कितनी सुरक्षित है, ये सवाल फिर से पूछे जाने लगे हैं। राजधानी दिल्ली में नए साल के जश्न के बीच दिल दहलाने वाली वारदात सामने आई। दिल्ली के कांझावाला इलाके में कार सवार पांच लड़कों ने एक लड़की को टक्कर मारी। नशे में धुत आरोपी कार को लेकर भागने लगे और लड़की बोनट में फंसकर सड़क पर करीब चार से पांच किलोमीटर तक घसीटती रही। ऐसे में इस वाकये ने कई सवाल खड़े किए हैं। सवाल पूछे जा रहे हैं कि यह एक्सीडेंट है या फिर साजिशन हत्या।
उस रात पूरा देश नए साल का जश्न मना रहा था, मगर राजधानी दिल्ली में एक लड़की को उसी वक्त मौत की सौगात मिली। ऐसी मौत जिसे देखकर किसी भी इंसान का दिल दहल जाए, जिसे जानकर रोंगटे खड़े हो जाएं। सुल्तानपुरी से कंझावला इलाके के बीच इकतीस दिसंबर और एक जनवरी के दरमियानी रात लड़की एक इवेंट कंपनी में काम करती थी। इकतीस दिसंबर और एक जनवरी की दरमियानी रात में वो अपनी ड्यूटी से लौट रही थी। इस दौरान वो पांच दरिंदे भी कार में सवार थे। आशंका है कि इन दरिंदों ने अधिक मात्रा में शराब का सेवन किया हुआ था। इस दौरान ही दरिंदों ने पहले उसे जोरदार टक्कर मारी और फिर चार किलोमीटर तक सड़क पर घसीटते हुए ले गए। साहबजादों के सिर नशे का जुनून ऐसा था कि उन्हें इल्म ही नहीं था कि कोई गाड़ी में फंसा हुआ है। वो उसे तब तक घसीट रहे थे जब तक कि वो लड़की मुर्दा जिस्म में तब्दील नहीं हो गई।
घटना के कुछ देर बाद ही दिल्ली पुलिस को एक पी सी आर कॉल मिली। बताया गया कि एक चश्मदीद ने दिल्ली पुलिस को घटना की इत्तला दी है, जिसके मुताबिक सुल्तानपुरी से कंझावला इलाके तक एक कार करीब चार किलोमीटर तक एक लड़की को घसीटते हुए ले गई थी। लड़की के शरीर में काफी चोटें आई थी। लड़की के शरीर से सारे कपड़े अलग हो गए थे और इसके बाद उसने मौके पर ही दम तोड़ दिया था।
पुलिस क्षेत्र में एक युवती की लाश का मामला दुखद है। इसमें पुलिस ने विभिन्न धाराओं में केस रजिस्टर किया है और अभी तक की जो तफ्तीश है, इन्वेस्टिगेशन के आधार पर पांच अभियुक्तों को गिरफ्तार किया है। इसमें एक मेडिकल बोर्ड कॉन्स्टिट्यूट कराया जा रहा है, जिसकी रिपोर्ट के आधार पर फर्दर इन्वेस्टिगेशन होगा। इसके साथ साथ जो भी हमारी फॉरेंसिक टीम्स हैं उनका असिस्टेंस लिया जा रहा है और लीगल टीम्स का भी असिस्टेंस लिया जा रहा है। मल्टीपल टीम्स बना दी गई हैं जो इस केस को इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं।
जब लड़की की लाश पुलिस ने बरामद की तो उसके जिस्म पर कोई कपड़ा तक नहीं था। लाश की हालत ऐसी थी कि दिल दहल जाए। लड़की की जो फोटो सामने आई उसे कोई देख तक नहीं पाएगा, इसलिए हम फोटो नहीं दिखा सकते हैं। लड़की के शरीर से सारे कपड़े भी निकल गए थे। उसका पूरा शरीर शत विशत हो गया था, दोनों पैर तक कट गए। जानकारी के मुताबिक इकतीस दिसंबर की शाम करीब छह बजे अमन विहार निवासी लड़की घर से कहकर निकली थी कि उसे इवेंट कंपनी की पार्टी का कुछ काम है। रात नौ बजे लड़की ने घर पर फोन किया और कहा कि रात में वापस आएगी। परिवार का कहना है कि उन्होंने रात दस बजे लड़की को फोन किया था, लेकिन फोन बंद था। दिल्ली पुलिस ने सुबह आठ बजे परिवार को दुर्घटना के बारे में बताया।
परसों नौ बजे बात हुई थी। मैंने बेटा घर नहीं आ रही, कह रही मम्मी अभी काम खत्म नहीं हुआ, जब काम खत्म हो जाएगा मैं आ जाऊंगी। कह रही मैं या तो सुबह तक आऊंगी या तीन चार बजे तक आ जाऊंगी, चार बजे तक। मैंने ठीक है। फिर मैंने साढ़े दस बजे भी कॉल करा, फिर कॉल नहीं लगा, फिर उसका फोन ही switch off switch off switch off. फिर सवेरे सात बजे भी कॉल करा, फिर भी फोन स्विच ऑफ आ रहा था। फिर साढ़े सात बजे पुलिस वालों का कॉल आ गया, हाँ जी इस नंबर की गाड़ी तुम्हारी है। मैंने हाँ हमारी है।
कह रहे एक्सीडेंट हो गया है। मैं सोची थोड़ा बहुत हो गया होगा। कह रहे आप इस थाने में आ जाओ। मैंने मैं नहीं आ सकती, मेरी तबीयत खराब है। फिर कह रहे मैं गाड़ी भेज रहा हूँ कंजावला से। फिर गाड़ी आई, मुझे लेके गई, दो तीन घंटे घुमाते रहे घुमाते रहे, मगर मेरे बच्चे से नहीं मिलवाया। फिर सुल्तानपुरी थाने में लाके मुझे खड़ा कर दिया। फिर वहां भी सुबह से तीन चार बज गए। बोलते बोलते मैंने मुझे मेरी लड़की से मिलवा दो, चोट भी लगी है तो मैं तो देख तो लूँ कितनी लगी है, उसकी दवाई गोली तो करवा दूँ मैं, पट्टी वट्टी तो मैं खुद देख लेती हूँ। मैंने मैं खुद देख लूंगी कितनी चोट लगी है, दिखा तो दो। हाँ भी दिखाएंगे, हाँ भी मिलवाएंगे। मेरे को अभी तक मेरे बच्चे से नहीं मिलवाया।
परिजनों का आरोप है कि दिल्ली पुलिस इस मामले को एक्सीडेंट बताकर पल्ला झाड़ रही है। वहीं पुलिस ने बताया कि स्कूटी के नंबर से हमने लड़की को आइडेंटिफाई किया और मामले की जांच कर रही है।
जो पांच एक्यूज्ड हैं इनकी तीन दिन की पुलिस कस्टडी मिली है, जो फर्दर इन्वेस्टिगेशन करेंगे। उस इन्वेस्टिगेशन के आधार पर जो भी नए तथ्य आएंगे और जो फॉरेंसिक टीम्स और लीगल टीम्स हैं उनके असिस्टेंट्स के बाद जो पुलिस अपना काम है, पुलिस इन्वेस्टिगेशन जल्दी से जल्दी कंप्लीट करेगी और उसके बाद कोर्ट में रिपोर्ट चार्जशीट सबमिट करेगी। और पूरी हमारे एफर्ट्स रहेंगे, सारी तरह के एविडेंस कलेक्ट किए जाएंगे, जो फिजिकल एविडेंस हैं, ओरल एविडेंस हैं या जो सी सी टी वी बेस्ड जो एविडेंस हैं, सारे एविडेंस के आधार पर एविडेंस कलेक्ट करने के बाद हम जो अभियुक्त हैं उनको कड़ी से कड़ी सजा दिलवाएंगे।
पुलिस का कहना है कि सूचना के बाद पुलिस मौके पर पहुंची। सुल्तानपुरी इलाके में एस एच ओ ने रात्रि गश्त के दौरान स्कूटी को दुर्घटनाग्रस्त हालत में देखा था और इसकी जानकारी थाने में तीन बज के तिरपन मिनट पर दी थी। स्कूटी नंबर की जांच की गई, जिसके बाद लड़की के बारे में पता चला। पुलिस के अनुसार लड़की का शव बीच रोड पर पड़ा था, शरीर पर एक भी कपड़ा नहीं था। रोड पर घसीटने की वजह से लड़की के पैर गायब हो चुके थे। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए एस जे एम अस्पताल मंगोलपुरी भेजा। शव को मोर्चरी में रखवा दिया गया। फिलहाल पुलिस ने जांच पड़ताल के बाद कार सवार पांचों लड़कों को पकड़ लिया है और कार जब्त कर ली गई। पुलिस का कहना है कि कार सवार लड़कों का मेडिकल करवाया जा रहा है। पुलिस ये पता करने की कोशिश कर रही है कि क्या लड़के शराब के नशे में थे। वहीं फिलहाल पुलिस को आरोपियों की तीन दिन की हिरासत मिली है और अगले मामले की जांच कर रही है। Bureau report, First India News.
चलिए यार रुक रहे एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द लौटेंगे। आप देखते रहिए First India News. Baleno car से दिल्ली पुलिस के साथ साथ राजधानी में रहने वाले दो करोड़ से ज्यादा लोगों की रातें काली हो चुकी है। असल में उस सलेटी रंग की कार ने न सिर्फ लड़की को रौंद डाला बल्कि दिल्ली पुलिस की इज्जत तक कुचल कर रख दी है। ये रिपोर्ट देखिए। देश नए साल के जश्न में डूबा हुआ था, हर तरफ बधाइयों की बहार थी और जब लोग नए साल की खुशियों की हसरतों के साथ अपने गर्म बिस्तरों में जा चुके थे, ऐन उसी वक्त सर्द रात में राजधानी दिल्ली की सड़क पर एक बेटी बेसुध पड़ी मिली, बिना कपड़ों के बेजान शरीर। पुलिस का कहना है कि गाड़ी से घसीटे जाने की कॉल कंझावला पुलिस थाने में रात तीन बजकर चौबीस मिनट पर मिली। उसके बाद वो कॉल करने वाले से लगातार मोबाइल पर संपर्क में बने हुए थे। पुलिस का दावा है कि इस कॉल के बाद रास्ते में आने वाले तमाम पुलिस पिकेट पर मौजूद पुलिस वालों को अलर्ट भेजा जा रहा था। इस दौरान सुल्तानपुरी के एस एच ओ को पेट्रोलिंग के वक्त लड़की की टूटी हुई स्कूटी मिली और पुलिस अभी एक बात का पता लगाने की कोशिश कर रही थी। तभी चार बजकर ग्यारह मिनट पर उसे एक कॉल मिली जिसमें लड़की की डेड बॉडी कंझावला थाना इलाके के जोंती गांव के पास पड़ी होने की खबर थी।
इन्वेस्टिगेशन अभी प्रिलिमिनरी स्टेज पे है, इनकी कस्टोडियल इंटरोगेशन अभी जारी होगी और जो सी सी टी वी फुटेज है और जो उसके अलावा दूसरे जो डिजिटल एविडेंस है उसके आधार पर एक पूरी टाइमलाइन बनाई जाएगी और इसके बाद ही हम एक डेफिनेट कोई व्यू ले पाएंगे कि ये कहाँ से आए थे और कहाँ जा रहे थे, because अभी इनकी जो स्टोरी है उसको हमें वेरीफाई करना बाकी है। ये एक दुखद मामला है। जो अभी तक का इन्वेस्टिगेशन है उसमें हमें ये जानकारी मिली है कि उस लड़की की जो बॉडी थी वो उस गाड़ी में कहीं स्टक की है और वो कई किलोमीटर तक, लगभग दस बारह किलोमीटर तक उन्होंने ड्रैग किया है और फिर वो किसी टर्निंग के दौरान कहीं पर वो बॉडी गिरी है। उसके बाद पुलिस ने एफर्ट्स किया है। रात को जैसे ही हमारे पास इंफॉर्मेशन आई थी, विभिन्न टीम इमीडिएटली बना दी गई थी और उसमें क्योंकि गाड़ी का नंबर एग्जैक्ट हमारे पास नहीं था तो सी सी टी वी के आधार पर उस नंबर को लोकेट किया गया। फिर टीम्स बनाई गई, एड्रेसेस ढूंढे गए। स्कूटी का जो एड्रेस था उस जो डिसीज्ड है उस को भी हमने एड्रेस को छानबीन की और उसी के आधार पर जो स्विफ्ट एक्शन था, सभी के सभी जो अक्यूज्ड हैं वो पकड़े गए हैं, वो हमारी कस्टडी में हैं और उस पर फर्दर इन्वेस्टिगेशन जारी है। तमाम पहलुओं पर इन्वेस्टिगेशन किया जाएगा और
मेडिकल में क्या शराब आई है? इन्हों क्या नशे में थे? आप लोगों ने इनका मेडिकल एग्जामिनेशन करवाया होगा पकड़ने के बाद या पूछताछ?
जो जो भी फर्दर डिटेल है वो इसके बाद पोस्टमार्टम एग्जामिनेशन के बाद हम आपके साथ कल शेयर करेंगे।
ये सब पुलिस की तहरीर की गवाही है और उसी में कई सवाल छुपे हैं जो आने वाले वक्त में पुलिस के लिए परेशानी का सबब बन सकते हैं। क्यों सबब बन सकते हैं, तो चलिए एक एक कर बताते हैं आपको। कंझावला पुलिस थाना के जूनती गांव से लेकर सुल्तानपुरी के इलाके में हादसे की जगह के बीच की दूरी करीब आठ से दस किलोमीटर की हो सकती है। यानी एक बात तो साफ है कि इतनी दूरी के दौरान पुलिस की कई चौकियां तो आती ही है, लेकिन साथ ही साथ कई जगहों पर पुलिस पिकेट होती है और कदम कदम पर पुलिस की पी सी आर होने के दावे भी हैं। ऐसे में बावजूद इसके रात में करीब एक घंटे तक ग्रे रंग की बलेनो कार बेधड़क होकर रास्तों के साथ साथ कार के निचले हिस्से में फंसी लड़की को रौंदती रही। यानी करीब सैकड़ों और हजारों नजरों के सामने से वो कार गुजरती चली गई, लेकिन एक भी पुलिस वाले की नजर उस लाश पर नहीं पड़ी। आखिर क्यों? ये बात काबिले गौर है कि दिल्ली पुलिस के पास करीब चौरासी हजार पुलिस वालों की फोर्स के बीच करीब एक हजार पी सी आर वैन है। अगर सिर्फ जिले के स्तर पर पी सी आर वैन का बंटवारा किया जाता है तो एक जिले में करीब अस्सी वैन होती है और ये पुलिस के रिकॉर्ड में दर्ज है कि जिस इलाके में क्राइम का ग्राफ ऊपर होता है वहां पी सी आर वैन की नियुक्ति ज्यादा की जाती है। लेकिन ऐसे में एक सवाल उठना तो लाजमी है कि क्या इस इलाके से वो लाश को लटकाती हुई कार गुजर रही थी, वहां किसी पुलिस वाले की तैनाती नहीं थी क्या? या फिर उस रास्ते में कोई पी सी आर वैन तैनात नहीं थी क्या? क्या ये मुमकिन है?
जबकि जिस रात का ये वाकया है वो मामूली रात भी नहीं थी, बल्कि साल दो हज़ार बाईस की आखिरी रात थी, जिस दिन दिल्ली और उसके आसपास के तमाम लोग जश्न मनाते हैं। ऐसे में हुड़दंगियों पर लगाम कसने के लिए दिल्ली पुलिस आमतौर पर खास इंतजाम करती है ताकि कोई रंग में भंग डालने की हिमाकत ना कर सके। और ऐसे में आधी रात के बाद करीब दो से तीन बजे के बीच क्या दिल्ली पुलिस की तमाम पी सी आर वैन छुट्टी पर चली गई थी? तो फिर उस रात को इस हादसे में किसी पुलिस वाले ने इसे क्यों नहीं देखा? इस हादसे के बाद कार को यूं ही बेरोक टोक क्यों रास्तों पर भटकने दिया? जिस पी सी आर से चश्मदीद ने कार के पीछे जाने को कहा तो पी सी आर में मौजूद पुलिस वालों ने किसी भी तरह से काम करने से इनकार क्यों नहीं कर दिया? क्या इस मामले में पुलिस की लापरवाही साफ साफ झलकती दिखाई नहीं पड़ती? पुलिस की जांच में ये सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि चश्मदीद का कहना है कि पुलिस ने इस मामले में दिलचस्पी दिखाई ही नहीं। हादसे के चश्मदीद दीपक नाम के युवक ने दावा किया कि हादसे के बाद वो सुबह पांच बजे तक पुलिस के संपर्क में रहा, लेकिन कोई मौके पर नहीं आया। आरोप है कि पी सी आर वैन में मौजूद पुलिस ने रिस्पॉन्स नहीं दिया और केस के बारे में कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई। दीपक का दावा है कि शव के उछलने तक कार इधर उधर दौड़ती रही। शव गिरने के बाद आरोपी मौके से भाग गए। प्रत्यक्षदर्शी के अनुसार कार सामान्य गति में थी और देखने से लग रहा था कि वो होश में है। और इधर दिल्ली की आप सरकार ने आरोप लगाया कि दिल दहलाने वाले इस कंझावला कांड में पांच आरोपियों में से एक बी जे पी नेता मनोज मित्तल है, जिसके पोस्टर पूरे सुल्तानपुर में लगे हैं। उसके मामले में शामिल होने के कारण इस घटना को दबाया जा रहा है।
बेहद शर्मनाक घटना है और समझ में नहीं आता कि हमारा समाज किस तरफ जा रहा है। जब कुछ लड़कों ने अपनी गाड़ी से एक लड़की को कई किलोमीटर तक घसीटा और उसकी बहुत दर्दनाक मौत हो गई। अभी उसका पोस्टमार्टम मैंने पता किया था, अभी पोस्टमार्टम शायद चल रहा है और जो भी उसकी रिपोर्ट आएगी मैं उम्मीद करता हूं कि और अपील करता हूं कि चाहे जितने भी रसूख वाले क्यों ना हों जो दोषी हैं, उनको सख्त से सख्त सज़ा मिलनी चाहिए। ऐसा ये तो रेयरेस्ट ऑफ रेयर क्राइम्स में आता है, ऐसे लोगों को तो फांसी की सज़ा मिलनी चाहिए।
एक सामान्य प्रोटोकॉल है कि नए साल के जश्न के दिन आधी रात और उसके बाद तक सड़कों पे लोग मौजूद होते हैं।
जगह जगह पुलिस की बैरिकेडिंग लगना एक सामान्य प्रोटोकॉल है। जगह जगह पे चेक पोस्ट पे लोगों की शिनाख्त करना, कोई ड्रिंकन ड्राइविंग कर रहा है, शराब पी के गाड़ी चला रहा है, कोई भी इस तरीके की सस्पिशियस एक्टिविटी हो रही है, ये पुलिस का एक बहुत ही साधारण प्रोटोकॉल है कि वो इकतीस दिसंबर की रात को होता है। वो आदमी लगातार उस गाड़ी का पीछा कर रहा है, वो गाड़ी वहीं उस इलाके में घूम रही है, आगे जाती है, यू टर्न लेके फिर आती है, फिर आगे से फिर यू टर्न लेके फिर आती है। पुलिस उनको रंगे हाथों नहीं पकड़ पाती। चार बज के ग्यारह मिनट पर जब कॉल आती है कि साहब एक जगह लाश पड़ी है एक लड़की की, नग्न अवस्था में है, तो पुलिस उस लाश को बरामद करने पहुंचती है।
दरअसल पकड़े गए आरोपियों की उम्र पच्चीस से सत्ताईस साल के बीच है। इसमें आरोपी नंबर वन दीपक खन्ना ग्रामीण सेवा में चालक के पद पर कार्यरत है। आरोपी अमित खन्ना उत्तम नगर की एस बी आई कार्ड्स के लिए काम करता है और कृष्ण सी पी नई दिल्ली में स्पेनिश कल्चर सेंटर में काम करता है। चौथा आरोपी मिथुन नरैना में हेयर ड्रेसर का काम करता है, तो वही पांचवा आरोपी मनोज मित्तल पी ब्लॉक सुल्तानपुरी में राशन डीलर के पद पर कार्यरत है और आपने इसे ही बी जे पी का नेता भी बताया है।
पांच एक्यूज्ड हैं। वो दीपक खन्ना आ, है जो आ, कोई ड्राइवर है ग्रामीण सेवा में, एक दूसरा अमित खन्ना है, तीसरा एक कृष्ण नाम का आदमी है, पांच चौथा एक मनोज मित्तल और पांचवा मिथुन। ये पांच अभियुक्त हैं। अभी तक का जो इन्वेस्टिगेशन है उसमें पांचों के पांचों को अरेस्ट कर लिया गया है और पी सी रिमांड लिया जा चुका है। अभी फर्दर इन्वेस्टिगेशन जारी है। इनको सीन ऑफ क्राइम पर लेके जाया जाएगा और जो इसमें व्हीकल यूज हुआ है उसकी प्रॉपर फॉरेंसिक एग्जामिनेशन कराई जा रही है।
यही वजह है कि पुलिस की जांच संदेह के घेरे में है। आप पार्टी ने जहां प्रदर्शन कर एल जी से इस्तीफा मांगा, तो परिजनों ने भी पुलिस की कार्रवाई पर संदेह जाहिर किया। Bureau report, First India News. और चलिए फिलहाल हमारी खास पेशकश में बस इतना ही। आप देखते रहिए First India News. नमस्कार।